जय श्री राम। मैं डॉक्टर अंकित त्यागी, आपका अपना Astrologer Numerologist, Lal Kitab and Vaastu Consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। स्वागत है आप सभी का आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम भाग्य दर्पण उम्मीद की किरण में। आज हम बात करेंगे, अगर आपके हाथ में पैसा नहीं रुकता है तो कौन से ऐसे कार्य आपको करने हैं जिनसे आपको बहुत लाभ हो सकता है। आज की वीडियो आप ही के लिए, अगर आप भी इस चीज से परेशान हैं कि आप बहुत पैसा कमाते हैं लेकिन रुकता नहीं है, तो आप ये वीडियो अंत तक देखें, शायद आपको ऐसे उपाय मिल जाएं कि आपके हाथ में पैसा टिकना शुरू हो जाएगा, आपकी सेविंग्स होनी शुरू हो जाएंगी। बहुत सारे लोग आते हैं हमारे पास, सर कमाते बहुत हैं, पैसे की कमी नहीं है, कोई कार्य नहीं रुकता, लेकिन सेविंग के नाम पे जीरो है बैंक में, नहीं रुकता पैसा। आज की वीडियो उन लोगों के लिए खासकर विशेष रूप से वो लोग जरूर देखें और शुरू से अंत तक देखें। उससे पहले कि वीडियो की शुरुआत करें, आपको बता दें आगामी तीन, चार और पांच सितंबर दो हज़ार इक्कीस जयपुर में रहेंगे। जो लोग जयपुर से हैं या आसपास से हैं वो लोग मुलाकात कर सकते हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा अवसर है मुलाकात करने का, मिलने का, जो लोग मिलना चाहते हैं। और बाकी दिन आप दिल्ली एनसीआर में हमसे फ़ोन पर संपर्क कर सकते हैं या मिल सकते हैं। मुंबई वाले लोग अभी वेट करें, मुंबई का प्रोग्राम अभी फिक्स नहीं है, जैसे ही कोई डेट आएगी आपको बता दिया जाएगा। जो लोग जयपुर में मिलना चाहते हैं तीन, चार और पाँच सितंबर दो हज़ार इक्कीस को, वो हमारे जो नंबर दिए गए हैं स्क्रीन पर nine double six seven four two three one nine three, एक ही नंबर है हमारा, जो सबसे मेन हमारा नंबर है कार्यालय का, उस पर आप संपर्क करके अपना अपॉइंटमेंट जल्दी से जल्दी फिक्स करा लें। चलिए शुरुआत करते हैं कार्यक्रम की। अगर आपके हाथ में भी पैसा नहीं रुकता है तो क्या करें? कभी कोई गरीब बनना नहीं चाहता जीवन में, यहां तक कि जो अमीर है वो भी चाहता है और अमीर हो जाए। आपने नोटिस किया होगा कि कई बार गरीब अचानक से अमीर बन जाते हैं और अमीर गरीबी की गिरफ्त में आ जाते हैं। ये सारा खेल आपके घर की पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी का होता है, ये सारा खेल आपके स्टार्स का होता है, सारा खेल आपके ग्रहों का होता है। जिस घर में नेगेटिविटी अधिक होगी वो पैसा ज्यादा दिन तक नहीं टिकता, मां लक्ष्मी निवास नहीं करती वहां। कुछ घरों में तो कुछ ना कुछ नुकसान होता रहता है ऐसे घरों में जहां नेगेटिविटी ज्यादा होती है। बनी बनाई किस्मत बिगड़नी शुरू हो जाती है, जिस काम में हाथ डालेंगे वो बिगड़ जाते हैं। एक समय था, बहुत सारे लोग आते हैं हमारे पास, सर एक समय था जब मिट्टी को हाथ लगाते थे सोना बन जाता था, आज सोने को हाथ लगाते मिट्टी बन जाती है। क्यों? घर की नेगेटिविटी, घर का वास्तु खराब हो गया, पॉजिटिविटी खत्म हो गई, सकारात्मकता खत्म हो गई, घमंड आ गया, अहंकार आ गया। बस उन्हीं को मिटाना है। आज उसी बारे में बात करेंगे, वही चर्चा है आज। कभी कभी अच्छी खासी कमाई के बावजूद घर में धन की कमी बनी रहती है, एक हाथ से पैसा आता है दूसरे से भाग जाता है, रुकता नहीं है। किसी से उधार लेने तक की नौबत आ जाती है। कुछ लोग तो ऐसे हैं, अच्छी खासी सैलरी है लेकिन महीने के बीस तारीख के बाद उनको दूसरों से मांगने की नौबत आती है या क्रेडिट कार्ड पर जीना पड़ता है। क्यों ऐसी नौबत आती है? इतना कमाने के बाद भी क्यों कंगाली छाई रहती है?
सर्वप्रथम दो चीजों का ध्यान आपको देना है। बहुत कॉमन सी बात है कि फटी हुई जेब में पैसा नहीं रुकता, डालेंगे तो निकल जाएगा। इसलिए जीवन में ध्यान रहे, कभी भी आपकी जेब फटी हुई ना हो या आपका पर्स, वॉलेट जो भी आप यूज करते हैं वो कभी फटा हुआ ना हो। अगर आपका वॉलेट कहीं से भी फटा हुआ है जरा सा भी, तो उसे तुरंत बदल दें, वरना आपके पास पैसा नहीं टिकेगा जीवन में। घर की तिजोरी, पर्स, थैला, जिसमें भी आप पैसे या अपने गहने रखते हैं, वो कभी जीवन में फटा हुआ ना हो। विशेष ध्यान दीजिएगा, वरना आपके गहने, आपका पैसा, आपका सोना, आपका चांदी नहीं टिक पाएगा, निकल जाएगा। छेद वाली तिजोरी ना हो, तिजोरी में गलती आजकल हमने देखा है बहुत सारे, जब हम वास्तु विजिट पे जाते हैं तो देखते हैं कि जो दुकानें होती हैं उसका मेन गल्ला देखते हैं, नीचे से चूहे ने छेद कर दिया है, कोई एक छोटा सा छेद बनाते हुए रह गया है, कहां से पैसा टिकेगा भाई, सब निकल जाएगा। सबसे पहले उसी को बंद कराते हैं और एक महीने में असर आ जाता है। तो विशेष रूप से ध्यान रखें ये बात, जीवन में कंगाली का सामना न करना पड़े, इसके लिए बहुत ध्यान रखना है। कहते हैं कि धन होने के बावजूद भी बार बार मां लक्ष्मी का अपमान करना, हमारे पास तो कुछ है ही नहीं, हम तो बहुत गरीब हैं, कंगाल हैं, ये भी दरिद्रता का आगमन है। मां लक्ष्मी की आराधना करें और उनको धन्यवाद दें। कंगाल नहीं बनना है तो कभी दरिद्रता मन में भी ना आने दें। वास्तविक जीवन में तो किसी के ना आए, लेकिन मन में भी ना आने दें। घर में या हाथ में पैसा ना रुकने का एक और बहुत बड़ा कारण है कि दूसरों की संपत्ति पर लालच करना, पराये धन के प्रति खुद को ललायित रखना। इस तरह की सोच जीवन में हमेशा पैसे की कमी बना के रखती है। खैर, अब बात करते हैं उपाय की। क्या उपाय करने हैं, कैसे हम इन चीजों को ठीक कर सकते हैं। सर्वप्रथम आपको क्या करना है, अपनी जेब में हमेशा कमल गट्टा यानी कमल के बीज को जरूर रखना है आपको। हर व्यक्ति को अपनी जेब में एक कमल गट्टा रखें, कमल का बीज रखें। ऐसा करने से आपको कभी पैसे की कमी नहीं होगी और मां लक्ष्मी की अपार कृपा आप पर हमेशा बरसती रहेगी। अगर आप अपने पर्स में पैसे टिकाना चाहते हैं तो वास्तु के अनुसार ऐसी चीजें अपने पर्स में न रखें। कौन-कौन सी ऐसी चीजें हैं? जैसे खाने की कोई चीज, कदापि। बहुत सारे लोग अपने पर्स में या पर्स के पास टॉफी, च्युइंगम, चॉकलेट रख लेते हैं, कभी नहीं रखना जीवन में। पर्स में हमेशा धार्मिक चीजें या पवित्र चीजें ही रखें, और वो भी अगर आप अपना पर्स पीछे वाली पॉकेट में रखते हैं तो कदापि उसमें कोई धार्मिक चित्र ना रखें। विशेष रूप से ध्यान रहे, पर्स के साथ रुद्राक्ष आप जरूर रख सकते हैं, वो भी अगर पीछे वाली पॉकेट का आप इस्तेमाल नहीं करते हैं। अगर आपके खर्चे बहुत ज्यादा हो रहे हैं तो पर्स में एक लहसुन की कली रख लें, खर्च नहीं होगा, पैसा टिकना शुरू हो जाएगा, बरकत बनी रहेगी जीवन में। और गुरुवार के दिन तुलसी के पौधे में दूध अर्पण कर दें, आर्थिक संपन्नता में वृद्धि हो जाएगी, मां लक्ष्मी की अपार कृपा आप पर हो जाएगी। बरगद के वृक्ष की छांव में विशेष ध्यान दीजिएगा इस बात पर, क्या करना है, बरगद के वृक्ष की छांव में यदि कोई पौधा उगाया है पहले तो बरगद का वृक्ष आपको ढूंढना पड़ेगा, उसकी छांव में यदि कोई पौधा उगा है तो उसे मिट्टी सहित खोद कर निकाल लें और उस पौधे को अपने घर में लगा लें, प्रोवाइडेड कोई ऐसा वृक्ष ना हो वास्तु के अनुसार जो आप घर में नहीं लगा सकते। कोई कांटे वाला पौधा ना हो, बेलपत्र का ना हो, पीपल का ना हो, वट का खुद का वृक्ष ना हो, ये सब घर में नहीं लगाया जाता। कोई भी अन्य पौधा, आम का हो सकता है, नीम का हो सकता है, तुलसी हो सकता है, कोई भी अन्य पौधा जो आप घर में लगा सकते हैं वास्तु के अनुसार, उसको अपने घर में लगा लें। जिस गति से वो पौधा बढ़ेगा उतनी गति से आपके जीवन में समृद्धि बढ़ती जाएगी, उतनी गति से आपका पैसे का फ्लो बढ़ता जाएगा। विशेष रूप से कार्य कर लें। जो लोग बहुत ज्यादा पैसे को लेकर के परेशान हैं वो ये उपाय जरूर कर लें। और जिन पर कर्जा बढ़ता जा रहा है उनको क्या करना है, माह के किसी भी महीने के पहले बुधवार की रात्रि में कच्ची हल्दी की एक गांठ भगवान श्री कृष्ण को अर्पित कर, अर्पण कर दें, अर्पित कर दें और अगले दिन गुरुवार को उसे पीले धागे में बांधकर दाहिनी भुजा में धारण कर लें। राइट हैंड दाहिनी भुजा में धारण कर लें, आर्थिक संपन्नता में वृद्धि हो जाएगी। धन रखने के स्थान पर पान के पत्ते में शमी की लकड़ी को लपेट कर रखने से भी धन का अभाव कभी नहीं रहता। तिजोरी में या घर, दुकान के गल्ले में भी आप रख सकते हैं। विशेष रूप से एक पान के पत्ते में शमी की लकड़ी को लपेटकर आप अपने तिजोरी में गल्ले में अवश्य रखें और केले के वृक्ष में नियमित रूप से जल अर्पित करते रहें। दोनों समय घर में या दुकान में शुद्ध घी का दीपक जरूर जलाएं। आर्थिक समृद्धि होगी, मां लक्ष्मी की कृपा आप पर जरूर होगी। ये था आज का उपाय जो आपके लिए बहुत लाभकारी हो सकता है। बहुत बहुत आभार आप सबका। अगर आपको हमारी यूट्यूब वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। अगर आप ये वीडियोस फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारा फेसबुक पेज लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय श्री राम।